नमस्कार आपके साथ मैं हूँ तिजर स्वी चंडोक नएर और आज की बड़ी खबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कश्मीर दौरे की जी हाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लेह पहुँच चुके हैं और यहाँ पे देखना यही है कि किस तरह से इस दुर्गम इलाके की जनता के दिलों से जुड़ते हैं प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री का विशेश विमान नौ बचकर पांच मिनिट पर लेह एरपोर्ट पर उत्रा एरपोर्ट पर मौजूद लोगों ने पीम का पारंपरिक तौर पर स्वागत किया जब मौकश्मीर के मुख्य मंत्री उमर अब्दुल्ला भी एरपोर्ट पर मौजूद थे पीम के साथ उर्जा मंत्री पीउ शुगोयल भी लेह पहुंचे हैं इसके बाद पीम का काफिला एरपोर्ट से निकल गया पीम कुछी देर में लेह में जनसभा को संबोधित करने वाले हैं पीम आज कश्मीर के जनता को दो पावा प्रोजेक्ट की सौगात देंगे मोदी लेह में चुटक पावर प्लांट का शेलानियास करेंगे और विकास हमेशा से ही मुख्य मुद्दा रहा है प्रधान मंतरी का इसलिए कश्मीर के विकास को नई रफ्तार देने के लिए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी एक के बाद एक सौगात दे रही हैं पहले मोदी ने माता वैश्वनों देवी के दर्शनों के लिए कट्रा से जम्मू तक श्री शक्ती एक्स्प्रेस की शुरुआत की तो वहीं अब राज्य को बिजली परियोजनाओं की दो सौगात वो दे रही हैं ये दो तस्वीरें जो की बता रही हैं कि किस तरह से विकास क वादे के साथ वो देश में इस दुरगम इलाके जम्मू कश्मीर के इलाकों के लोगों के साथ ज़ुड़ना चाहते हैं और उनके दिलों को जीतना चाहते हैं मोदी के दोरे को लेकर वहां की जनता में भी खासा उत्सा है आपने देखा होगा चाहे देश हो या विदेश जहां कहीं भी नरेंद्र मोदी जाते हैं नहीं सिर्फ लोगों से जुड़ते हैं बलकि उनके दिलों में बसते भी हैं और कुछ ऐसी ही तस्वीरें हमें लेह में भी देखने को मिली हैं लोगों को उमीद है कि अब वो पूरे देश के साथ जब विकास की बात करते हैं तो इसमें भागीदार होगा उनका हलका भी बहुत अच्छा लग रहा है परदन मंतरी एक बहुत लदक वसीयों के लिए कभी उमीद है लेकि हम कर रहे हैं उनसे नरेंदर मुदी जी परदन मंतरी बनने के कुछ मीने की बात लदक शित्राला है इससे हमें अनुमन लगा सकता है और लदक वसीयों के लिए कितना प्यार है हिंदुस्तान के परदन मंतरी जो यहाँ पार ताजिर विला रहा है तो इससे हमें बहुत खुशी है और आपको बता दे कि यहाँ पर अब तक जो हमें अपडेट मिल पा रहा है इस यात्रा के मुतालिख तो लेहे के जो जवान हैं उनको संबोधित कर चुके हैं प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी और यह भी कहा है कि जल्द ही राष्ट युद इसमारक बनाया जाएगा पीम ने कहा कि जितना समान आपका है उतना समान उसमा का है जिसने आपको जन्म दिया ऐसे सपूत देश को चाहिए और इसी वजह से और आपके जजबी की वज़ह से ही देश आज सुरक्षित है और हम आपको बता दें हमने देखा किस तरह से जब 26 जुलाई को हम करगिल युद की करगिल युद को याद कर रहे थे और तब भी हमने देखा था कि हमेशा से ही हमारे देश में जहां से सबसे ज़्यादा जवान निकलते हैं पूरी दुनिया में वहाँ पर एक भी राष् राष्टिय रुद युद उस्मारक बनाये जाने की उन्होंने बात कही है पियम ने कहा है कि जितना सम्मान आपका है उतना ही उसमा का भी है जिन्होंने ऐसे सपूत पैदा किये आज आप ही के जजबे की वज़ह से हम सभी लोग बेश में सुरक्षित हैं और हमारे साथ करगल से जड़ रहे हैं समधाता खालिद हुसेन खालिद मोदी के दोरे को लेकर फिलहाल आप से जाना चाहेंगे कि लोगों में कितना उत्सा और क्या उमीद है और खालिद पर भी हम जाते हैं लेकिन उससे पहले आयों सुनते हैं कि वहाँ पर मौझूद जो लोग हैं वो कितने उत्साहिद और लोगों को उमीदे जाहें तो पर काफी हойдंगी क्योंकि अगर हम लेह लदा की बात करें तो यह कैसा हलका है जो की कटा रहता है समूचे देश से चाहे बात हो विकास की, चाहे बात हो इंफरस्ट्रक्चर की, चाहे बात हो बेरोजगारी की यह कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो की कौन्थते रहते हैं लेहे की जनता के जहन में और आज उम्मीद यही लगाए बैठे हैं कि जब प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी आएंगे तो जरूर उनकी इन बातों को वो ध्यान से सुनेंगे और उनकी इन बातों का मर्ज भी बता कर जाएंगे और तस्वीरें भी लगातार हम आपको वहां से दिखा रहे हैं अपसे कुछी दिर पहले की ये तस्वीरें हैं जहां पे सफेद रंग के भारतिय वायुसेना के विमान से उत्रे लेह की सरजमी पर प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी और अब जो खबर मिली है यहां पे उन्हें लेह के जवानों को संबोधित किया और राश्ट्री युदस मारक बनाने का वादा किया खालिद हुसेन हमारे साथ हैं खालिद ये सवाल में आपसे जरूर पूछने वाली थी नरेंद्रमोदी इन सवालों के जवाब देते हुए भी लगातार नैशनल वार मेमोरियल की मांग उठती रही है उस वादे को लेकर नरेंद्रमोदी आए है लेके जवानों के बीच जिते कि जो ये वार ममुर्यल का वादा हुआ है ये एक लगातार यहां पे मांग रही है हलाँ कि द्रास में एक वार ममुर्यल है लेकिन इसको एक बड़े पैपाने पर बनाने की जो है मांग हो रही थी और वो आज वादा प्रदानमंती एक तुछ कर दिया तक तक ही उन्होंने जवानों का होसला आप दाया है जो बेशेकर। तबोर्धित उन्हों ने किया है उन्होंने बहुत बड़ा दर्जा दिया ये उन्हों है का देश सुरहनिकि वजहा से और उन्होंने दसेवल शैनिकों को बलकि उनकी परिवार को भी सम्मान दिया है और कहा है कि उस मा का भी वही सम्मान है जो आपका है कहीं न कहीं होसला बड़ा है उस जवानों का जो आज श्याचीन से नीचे आए और उन्हें संबोदित किया गया प्रदान मंस्री द्वारा और कटिन परिस्टिव ने जो यहां जूटी दे रहे हैं जब से करके लिद हुआ है तब से कोई भी पोस्ट जो है चाहे माइनस ठाटी ज़िए यहां पर हो ठोड़ी जाती है उसको वहां पर वकाइम रहते हैं जवानों और उन जवानों का नरेंडर मोदी ने कई आज स्वा पर आना चाहूंगी एक महतवपून बात को लेकर लदाक वहलका है वह कॉंस्टिएंसी है जहां पर इस लोग सभा चुनाव में बीजेपी ने जीत दर्ज की इससे पहले नाशनल कांफरेंस या फिर कॉंग्रस के गडबंधन का जो उमीद्वार था वही यहां से जीतता आ से उन्होंने उठाया था कि यूनिन टेरिटरी का दर्जा वो लदाक को दिलवा के रहेंगे इससे पूर में नितिन गडगरी भी यहां आई था और उनने का था कि छे महीने के अंदर यूनिन टेरिटरी का दर्जा मलदाक को दे देंगे यहां के लोग काफी मासूम हैं बा साक के लोगों के जहनु में हैं और खाक लेके लोग जो है या यूनियन टेजरी की मांग करते आ रहे हैं और इस बार जो चुनाओ है उसके बीजेपी का एक मुदा भी रहा है कि इस लदाख शेतर को यूनियन टेजरी का दर्जा दिराए जाएगा और शायद ये भी बहुत बड़ा कारण रहा है कि जिसकी वज़ा से जीत दर्ज की है बाजबा ने यहां पर लदाख पार्लिमेंट्री छेतर से और आज जब कुछी समय बाद नरिंद्र मुदी यहां आ रहे हैं और कहीं नरिंद्र मुदी क्या उसकी तरफ को इशारा करते हैं क्या हमें वो जो कि हमने आभी तक बड़े चूटे वादे दिये हैं पिछले राज जयता उन्हें हमें रिजाया है हमसे वोट किये हैं तीटे बनी है यहां एंपीज बने लिकिन आज एक बार इन पे वरोसा कर रहे हैं और हमें हमारी उमीद है कि आज प्रदान मंत्री कोई न कोई बड़ा तोपा उनको देंगे और अब देखना यह है कि क्या इस इस बारे में अगर भोशना नहीं होती है इशारा क्या होता है शायद उसका एक बहुत बड़ा इंतजार रहेगा यहां के लोगें को जी बिलकुल खालेता बने रहे हमारे साथ इस बीच हम अपने दर्शकों को बता आना चाहते हैं इस वक्त की ताजा खबर कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जो हैं वो लहे की सरजमी पर गदम रख चुके हैं लेके जवानों से वो रूबरू होए है और वहां पर राश्ट्रिय युदस मारक बनाने का उन्होंने वादा भी किया है जाहिर तोर पे हमार प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी वार मेमोरियल राश्ट्रिय यानि के नाशनल वार मेमोरियल के समुद्धे पर आते हुए इसको छूते हुए और वादा करते हुए लेकी जनता से जरूर करगिल में करगिल वाल मेमोरियल है लेकिन देश में इतनी बड़ी तादाद में ज की पर बदान का है आपको क्या लगता है लोगों के बीच में क्या उमिदें क्या उत्सा जान मंत्री नरिंदर मोडी जमो कश्मीर राजी के अपने दूसरे दोरे के दोरान ले पहुंच चुके हैं और वहाँ पर वो एक पावर प्रजेक्ट का उद्गाटन करेंगे साथ ही एक जनसबा को संबोधित करेंगे और उसके बाद अपना कारिकरम खतम करके वो सीधा में भी वो एक जनसबा संबोधित करेंगे यहां भी उनका जो शेडूल है एक पावर प्रजेक्ट का उद्गाटन करेंगे और ऐसी बैटकले लगाए जा रही है कि चायद नरिंदर मोडी प्रदाम जी जो है वो श्याचिन का दोरा करेंगे लिए हालां कि उसके अभी पु भागत किया है खाले थोड़ी देर पहले आप हमें यह भी बता रहे थे कि किस तरह से लेह के अगर हम सड़कों की राजमार की बात करें तो वहां पर भी नरेंदर मोडी के पोस्टर और बैनर से पटे हुई है पुरे रास्ते और लोगों को यही उमीद है कि प्रदान मंतर की यह पोशात लेह में इस वक्त मौझूद हैं जहां पर तिबित संस्कृती की अच्छी खासी चाब दिखती है और उसी वेश-भूशा में दिखते हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोडी भी लोगों के बीच लोगों के जैसे कपड़े पहनावे के बीच लोगों की बात कर प्रद्धान मंत्री आपको बताते हैं अगर यहां पर ले कि हम पॉपूलेशन की बात करें जिनसंक्या की बात करें तो आधे यहां पर शिया मुसलमान हैं तो आधे यहां पर तिबत्ती हैं बुध्धिस्ट हैं और कुछ वैसी ही चाप और झhलक फिल्हाल नरेंदर मोदी की पोशाक में भी हमें देखने को मिलती है लोगों से जुड़ने की कोशिश मंच पर आप देख सकते हैं प्रदेश के मुख्यमंतरी उमर अब्दुल्ला को भी और यहां पर अपसे कुछी देर में जनता को संबोधित करेंगे और सभी को इंतजार इस बात का है कि कौन से वो जादूई शब्द होंगे प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के जहां पर फिर से वो लोगों के बीच अपने आप को रख पाएंगे लोगों से जुड़ पाएंगे फिलहाल यहां पर कुछ बातें मुख्य मंतरी जम्मू कश्मीर के और प्रदान मंतरी के बीच गहरा जटका लगा हाला कि यहां पर अगर हम उमर अब्दुला की राजनितिक दल नाशनल कॉंफरेंस की बात करें गर्बंधन कॉंग्रस के साथ लेकिन लोग सभा चुनावों में यहां पर जो सत्ता पर सालों से काबिज रही नाशनल कॉंफरेंस आज यहां पर सब कुछ चिनता हुआ बीजेपी के हातों में जाता हुआ जी हां यही बहुत बड़ा उलट फेर हुआ था इस बार कश्मीर के इस हलके में जहाँ पर सालों से सत्ता परकाबेज नाशनल कॉन्फरेंस जिसके मुख्यमंत्री आप देख सकते हैं मजपरूमर अब्दुल्ला और यहाँ पर सत्ता परिवर्तन होते हुए यह हलका बीज़ेपी के जोली में जाते हुए आपको बताते ही इनी तस्वीरों के साथ ये भी बताना चाहेंगे कि विकास का मुदा तो जाहिर तोर पे सबसे उपर है प्रधान मंत्री के एजेंडे में और इसी विकास के वादे के साथ वो लोगों से जुणने की कोशिश कर रहे हैं उनके दिलों पे राज करने की कश्मीर में अक्तूबर के आसपास होने वाले विधान सभा चुनावों का और दो ही दिन पहले हमने देखा कि किस तरह से बीज़पी में मिशन 244 प्लस यानि की 87 विधान सभा सीटे जो जम्मू कश्मीर की हैं उसमें हाफ फे माक से उपर जाने का ये मिशन ये एजेंडा बीज़पी का और उसे और मजबूत करने के लिए यहां पर मौझूद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ये बड़ा सा मंच जहां पर आप देख करीब 3000 मेगावाट की यहां पर मांग है बिजली की और आप अंदाजा लगाईए कि सिर्फ आधी मांग ही पूरी हो पाती है इस पूरे हलके में जिसके चलते आज दो जो हाइडल प्रोजेक्ट का उधगाटन करेंगे नरेंद्र मोदी वह अपने आप में बहुत कुछ कह जाएगा यहां की जनता के लिए और साथी में ट्रांस्विशन लाइन का शिला नयाज भी फिलहाल यहां पर कुछ प्लेजेंट्री को एक्स्चेंज होते हैं यहां पर स्वागत हो रहा है और खास बात इन तस्वीरों में जो देखी जा सकती है वो लेह की पारण पर एक व और इसके पहले हम आपको बता दें सैनेको की इस धरती पर कदम रखते हुए यहां पर नरेंद्र मोदी ने अपसे थोड़ी देर पहले वो लेह के जवानों से रूबरू होए थे और राश्री युद्समारक बनाने का वाधावी उन्होंने यहां पर किया था और यहां से वो नरेंद्र मोदी रुख करेंगे करगिल का और करगिल में भी जहिरतREAM युद्शमारक है लेकिन हमेशा से ही देश में मांग उटती रही है एक राश्री युद्समारक के फिलहाल यहां पर उड़्जामंत्री प्यूश कोल जंता को संबोधित करते हुए श्री नरेंद्र मोधी जी, जमू कष्मीर के गवर्नर महमहीँ श्री एनन वोहरा जी, जमू कष्मीर के माननिय मुख्यमंतरी श्री ओमार अब्दुल्ला जी, श्री तुपस्तान चवाँ जी, श्री तरुन विजे जी, श्री अविनाश्राइक खन्ना जी, आपके अपने लोकल मिनिस्टर, या लावांग एक्जिन जी, श्री पीके सिना पावर सेक्रेटरी और पावर ग्रेट के सीमदी श्री नायक, उपस्तित सभी भाई और मेरेनों. नमस्कार आपके साथ मैं हूँ तिजस्वी चंडोक नईर, आज की बड़ी खबर प्रधानमंत्री कश्मीर में हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी इस वक्त लेह पहुंच चुके हैं और विशेश विमान से वो 9 बचकर 5 मिनिट पर लेह की सरजमी पर कदम रखे थे, फिल लेह की परंपरा की जलक उनकी वेश भूशा में, आपको बता दे, एरपोर्ट पर जब नरेंद्रमोदी पहुंचे थे तो लोगों ने प्रधानमंत्री का पारंपर एक तोर से स्वागत भी किया, जमू कश्मीर के मुक्यमंत्री उमर अब्दुल्ला भी एरपोर्ट पर वाले हैं, मोदी लेह में चुटक पावर प्लांट का शिला नयास करेंगे, ले पहुंचकर मोदी ने जवानों को संबोधित किया, मोदी ने वहां राष्ट्रियस मारक बनाने का वादा किया, जैसा कि हमारे देश में लगातार एक नाश्रियल वार मेमोरियल की मांग उठत की बात कहते हुए, वादा करते हुए लेह के जवानों से, अब से थोड़ी देर पहले मोदी पारंपर एक पोशाक में पहुंची हैं, जैसा कि हम आपको लगातार इन तस्वीरों में दिखा रहे हैं, मुख्य मंत्री फिलहाल वहां पर बोल रहे हैं, मोदी लेह में ही 45 की नीमू, बाजगो, पन-बिजली परियोजना राश्रो को समर्पित करेंगे और फिर मोदी करगिल के लिए रवाना हो जाएंगे, करगिल में भी प्रधान मंत्री मोदी एक जनसभा को सम्बोधित करेंगे और 44 मेगावाट चुटा का बिजली सइयंत्रों को राश्रों को समर्पित करेंगे और आईए आप सीधे रुख करते हैं जमो कश्मीर के मुख्यमंत्री उमर अब्तुला का एक तो इसमें आब औ हवा जेनरेटर चलाने से जो नुकसान होता था वो तो होता ही था दूसरा जो खर्चा सिरनगर से यहां तक डीजल लाना या कुलू मनाली के रस्ते से यहां तक डीजल लाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल का इन इलाकों में हमें सामना करना पड़ता थ आज आपके हातों नीमो बाजगो प्रोजेक्ट जो है यहां लोगों के हवाले किया जा रहा है इसके लिए हम आपके शुकर गुजार हैं लेकिन इस मौके पे मुझे जरूर इस से पहले साबका वजीर आजम जिनाब हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंग साहब का भी शुक्रिया करना होगा जिन्होंने प्राइमिनिस्टर्स रिकंस्ट्रक्शन प्रोग्राम के तहद इस प्रोजेक्ट को मंजूरी दी इस प्रोजेक्ट की फुल फंडिंग कराई क्योंकि अगर हम नेच पी सी पर डिपेंड होते शायद इस प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट की इमंद साबित होगा मैंने कट्रा में आपकी तक्रीर जो है गौर से सुनी आपने उस वक्त रेलवेज को हिदायत दी थी कि रेलवे स्टेशन जो है वो सोलर रेलवे स्टेशन में तबदील किया जाना चाहिए आपका गुजरात और लगाक जो है देखने में शायद एक जैसा ना हो लेकिन जितनी सोलर एनरजी की कपैसिटी आपकी रियासत में है शायद उतनी ही कपैसिटी सोलर एनरजी की यहां लगाक के शेत्र में है फरक सिर्फ इतना है कि यहां सोलर एनरजी को हम सही माने में इस्तिमाल नहीं कर पाते क्योंकि उस एनरजी को बाकी रियासत बाक عبداللہ صاحب نے ریاستی حکومت के साथ एक M.O.U. साइन किया था जिसके तहद हम लदाख रीजिन से 5000 मेगावाट सोलर एनरजी जो है उसको टैप करना चाहते हैं जिससे वाकई इस इसलाके की एकानमी बदल जाएगी इस इसलाके में दो ही चीज़ मुम्किन है एक इस खूबसूरती के वज़े से टूरिजम जिसका हम कोशिश कर रहे हैं फाइदा लेने की और उसके साथ-साथ बिजली की पैदावार जितनी जितनी ज्यादा यहां बिजली की पैदावार हो जितनी ज्यादा बिजली हम इस इस इलाके से बाकी मुलक में बेचने का काम करें उतना ही ज्यादा इस इलाके को हम उपर उठा पाएंगे इन इलाकों में जो लोग रह रहे हैं उनके चेहरों पे मुस्कुराइट है ही है लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो मुस्कुराइट इतना ज्यादा फले फूले इतना ज्यादा हमें नजर आए कि वाकई इनकी मुस्कुराइट जो है सूरज की रोश्णी से मुकाबला करें जो मुझे लगता है इन कामों के जरीए जो हो बहुत बहुत शुक्रिया जय हिंद जय जम्मू कश्मीर बहुत बहुत धन्यवाद उमर अब्दॉल्ला जी और अब वो मौका आ गया है जिसका हम सब को बेसबरी से इंतजार था हम निवेदन करेंगे माननीय प्रधान मंत्री जी से कि वो लेक अरगिल श्री नगर ट्रां प्रधान मंत्री जी आज लेक अरगिल श्री नगर ट्रांस्मिशन लाइन का विदेवत शिलान्यास करेंगे और इसके माध्यम से ये जम्मू कश्मीर का ये जो इलाका लेक अरगिल श्री नगर सीधा राश्ट्रे ग्रेट से जुड़ जाएगा हम निवेदन करेंगे आदर्निय प्रधान मंत्री जी से कि वो एनेच पी सी लिमिटेट की नीमो बाजगो हाइड्रो पार स्टेशन परियोजना राश्ट्र को समर्पित करें इस परियोजना से हर साल 24 करोड यूनिट का उत्पादन हो रहा है यहां से पूरे लेके इलाके को 24 घंटे बिचली मिल रही है और अब आदर्णिय प्रधान मंत्री जी की उपस्तिती से यह जो पूरा महाल उर जावान हो रहा है हम आग्रह करना चाहेंगे निवेदन करना चाहेंगे माननिय प्रधान मंत्री जी से कि वो आएं और हम सब का मार्ग दर्शन करें माननिये प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी मन्पर्विराजमान राजपाल स्रीमान हैनेन बोराजी यहां के मुख्य मंत्री स्रीमान उमार अब्दुलाजी केंद्र में मंत्री परिश्ट के मेरे साथी उर्जा मंत्री स्रिमान प्यूस गोयल जी जमुकश्मी सरकार के शहरी विकास मंत्री नवांग रिकजिन जोराजी हमारे उर्जावान और समाज सेवा में सदा ततपर ऐसे नवनिर्वाचित साउसत सिमान थुप्स्तान स्छेवांग जी साउसत में हमारे साथी स्री अविनास राय खन्ना जी उर्जा सचीव स्रीमान पीके सिना जी पावर ग्रीड के स्री अर एन नायक जी और विशाल संग्या में पधारे हुए लदाक के मेरे प्यारे भाईयों और बेहनों साइद बहुत लंबे अर्शे के बाद ले लदाक के इन चोतियों ने इतना बड़ा भारी जन सागर देखा होगा यह मेरा सहुभा के रहा है कि मुझे कई वर्षों तक जमू कश्वीर खेतर में भारती जनता पार्टी के संगठक के कायर करता के रूप में कायर करने का आउसर मिला था और उसके कारण इस खेतर में मुझे बार बार आने का आउसर मिलता था मैं यहां के जीवन से भली भाती परिचित हूँ यहां की कठिनाईयों से भी परिचित हूँ और सबसे बड़ी बात मैं यहां की शक्ती से भी परिचित हूँ लेकिन आज मुझे यहांने में बिच में काफी समय बीद गया गुजरात में मुख्यमंत्री का दाईत्म मिलने के बाद मैं आ नहीं पाया था पिछले लोग सभा के चुनाओं में भी मेरा मन करता था मैं कैसे भी करके यहां पहुँचू लेकिन नहीं आ पाया और मेरे लिए आस्चेरे की बात है कि मैंने अपना एक लिखीत भाषन बेच दिया था और लद्दाग और लेक इस इलाके के लोगों ने मुझ पर इतना प्यार बरसाया इतना प्यार बरसाया कि इस लाकित पाठ भाषन को सुनने के लिए भी बहुत बड़ी तादाद में आप लोग आये थे मैं आपके इस प्यार को कभी भोल नहीं सकता और आपने मुझे जितना प्यार दिया है जितना सम्मान दिया है यह कर्ज मैं चुकाऊंगा ब्याज समेख चुकाऊंगा और इस शेत्र के विकास के लिए जो भी कर सकता हूँ करके आपकी शक्ती को पहचान कर यह शक्ती राष्ट्र की शक्ती कैसे बने यह उर्जावान प्रदेश राष्ट का उर्जावान प्रदेश कैसे बने इसके लिए दिल्नी में बैटी हुई भारत सरकार प्रतिबद्ध है और जम्बू कश्मीर की जन्ता के साथ कंदे से कंधा मिला करके काम करने के लिए संकल पबद्ध है एक समय था दो दो पाँच पाँच ददद साल तक कभी पधान मंत्री जम्बू कश्मीर की धर्ती पर नहीं आते थे और ये एक वक्त है कि महने में दो बार एक प्रधान मंत्री धर्ती बढ़ाता है आपका प्यार मुझे खीच करके लिए आता है और मैं हमेशा मानता हूँ कि एक शेत्र ऐसा है खास करके ले लदाक्का जहां पर से प्रकाश, परियावरान और परियतन ये तीन पी प्रकाश, परियावरान और परियतन ये ऐसी ताकत हैं, जो सिरफ ले लदाक नहीं, सिरफ जम्मु कश्मीर नहीं भारत की भलाई के लिए भी इन ताकतों का अगर धली भांती सहियोजन हो समागम हो और उसका विकाज हो तो भारत की भलाई के लिए भी काम आ सकता है यहां का प्रकाश, अन्धेरों को भगाने के लिए, परियावरान की रख्षा के लिए और परियतन को आकर सिथ करने के लिए, एक बहुत बड़ी मिशाल है अगरुर बक्षे मंतरी जी ने कहा, गुजरात के वर लेल अटाग के सोलार रिडियस्ट के समाण है, गुजरात के रिगिस्तान में जितनी सोलार एनर्जी की सम्भावना है, उतनी ही सोलार energy की संभावना ले लदाग में है गुजरात का कच्छ का जीला बहुत पड़ा सिमाक्षेत्र है ले लदाग के जीला भी बहुत पड़ा सिमाक्षेत्र है और सोलार energy के लिए भारत सरकार ने वर्तमान बजेट में ले लदाग को भी अपना योजना के केंदर में रखा है और एक बहुत पड़ा सोलार पार जिसकी संभावना यहां पर है आज यहां दो महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट और इसके बाद कारगील में एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के लिए मुझे जाना है अब आप उधारी रोशनी पर नहीं जीएंगे आप अपनी खुद की रोशनी पर जीने वाले हो अब आप यह इलाका स्वयम प्रकाशित हो रहा है अब बीजल की आवाज वो धुमें वो पर्यावरन का संकट इस सबसे मुक्ति का एक पर्व है यह पावर प्रोजेक्ट आज देश को लोकारपन हो रहा है और रास्ता के हर कौने को हर प्रकारत हमें जोड़ना है चाहे रेल कनेक्टिविटी हो एर कनेक्टिविटी हो रोर कनेक्टिविटी हो टेलीकॉम कनेक्टिविटी हो यह बीजली की ग्रीड की कनेक्टिविटी हो हिंदुस्तान के हर कौने को जोड़ना है और आज मुझे खुसी हैं कि हिंदस्तान के दूर सुदूर सीमावर्तिक छेत्रों को भी बिजली ग्रीड से जोड़ने का एक अभियान उसका सिलान्यास हो रहा है जो सपना अकल भी है रिवाजपाई जी ने देखा था उसको पूरा करने का आज हम प्रारंब कर रहे हैं करीब अठारा सो करोड रुप्या की लागत से और टेक्नोलोजी के लिप होती ही उत्तम प्रकार की योजना से ये बिजली की ग्रीड जो यहां से बिजली ले जाने के लिए भी और यहां से बिजली लाने के लिए भी, यहां दूर सुदूर इलाकों में बिजली पहुंचाने के लिए वो काम आने वाली है, आप कल पड़ा कर सकते हैं, जब यह काम पूरा होगा, तब इस पूरे छेत्र का, नदाव सश्री नगर तक का, रास्ते के सारे जीवन में कितना बड़ा बड़ाव आ जाएगा, आखिर कर, विकास वो होना चाहिए, जो सामान्य मानवी के जीवन में बड़ाव लाए, हम उन योजनाओं पर बलते रहे हैं, जो सामान्य मानवी के जीवन में बड़ाव लाने के लिए काम आए, और उसमें, उर्जा का बहुत बड़ा महत होता है कि एक शेत्र सारे विश्व के लिए आकर्शन का शेत्र कैसे बने एक विशिष्ट प्रकार की यहां प्राकूर्टिक व्यवस्ता है मैं हमेशा देखता हूँ यहां के लोगों के चहरे की मुश्कान जब यहां के चटान की चोटी पर थोड़ा सा जब बर्फ होता है और जब इस चोटियां मुश्कराती हैं वैसे यहां का हर स्व्यक्ति उसके चहरे पर मुश्कान में जराती है यहां की राष्ट भक्ती भारत की रक्षा की एक मिसाल है मैं आपके भीतर की उस राष्ट भक्ती आपके उस त्याग और तपच्चरा को विशे इस रुप्षाद नमन करना चाहता है अभिनंदन करना चाहता है और यही एक बहुत वड़ी ताकत है जो आप देश को दे रहे हैं और इसलिए आपके इस सामर्थ का भी मगवरव करता हूं मैं जब दिल्ली से बार बार एक शेत्र में दौरा करने आता था तो जिन लोगों को मेरे परिचेर था दिल्ली में उन परिवारों के एक मांग रहती थी मुझी ची लदा कब जा रहे हो तो मैं पूस्ता थे क्यों कहां काम आए बोले इस बार जब आओगे तो गोबी और आलू ले आना मुझे इतनी माग रहती थी कि मेरा अपना तो सलगेज बहुत कब रहता था लेकिन जब मैं यहां से वापिस जाता था तो डेर सारा गोबी आलू यहां से लेके जाता था और उन परिवारों को बड़ा आनंद रहता था आज तो हम लद्दाग से आई हुई गोबी का सबजी बनाने वाले हैं यह यहां की थाकत साहर इंदुत्तान के और कौनों को परिचित नहीं है जब टूरीस यहां एक बार आता है तो जल्दी उसको जाने का मन नहीं करता है इक शेत्र में वो जाना समय पिताना पसंद करता है ऐसा एक शेत्र है और इसलिए सरकार टूरीजम के विकास के लिए भी प्रतिवद्ध है और साथ-साथ मैं जानता हूँ जब मैं यहां आया हूँ तो कुछ बात है इस बार बजेट में सरकार ने गोश्रा की हैं जिसका चम्य कश्मीर के जीवन पर कितना बड़ा बडलाव आने वाला है एक तो जो हिमालें स्टेट्स हैं उसके विकास के लिए एक नए सिरे से सोचा जाए क्योंकि उनकी कठनाईयों को ध्यान में रख करके सोचा जाए इस कंसेप्ट को लेकर कि हम आगे बढ़ रहे हैं हिमालें स्टेट में और गनिक खेती उस पर बल कैसे दिया जाए और गिमालें स्टेट्स की और गनिक खेती ग्लोबल मार्केट कैसे प्राप्त करें ताकि यहां का किसान जादा कमाई कर सकें उसी प्रकार से सरकार ने एक ऐसी इंस्टिटूट बनाने अन्ताय किया है जिसके कारण इस इमालें प्राकुर्दिक संपता का अध्यान हो उसकी विशेस्ताओं का उसका सामर्थ का रास्ट कल्यान में कैसे काम आए उस दिशा में हम काम करना चाहते हैं भारत सरकार का स्पाइसिस के लिए एक बौर्ड चलता है जो देश भर में किसान जो स्पाइसिस उस्पाइदन करते हैं उनको मदद करने का काम करता है हमने निर्णे किया है कि हमारे जम्मू कश्मीर में सैफ्रान रिवल्यूशन लाना है और मैं जम्मू कुस्मीर में जब सैफ्रान रिवल्यूशन की बात करता हूं मुटलब यहां का जो केसर है जो हमारा यहां का किसान केसर की खेटी करता है मैंने स्पाइसीज के बाड यहम को कहा है कि केसर के विकास के लिए केसर के मार्केट के लिए आधुनिक खेटी के लिए इस 22 बाड के माध्यम से एक special व्यवस्ता खड़ी की जाए उस बाड के अंदर एक अलग इकाई खड़ी की जाए वो specially जम्मु किश्मीर के किसानों की चिंदा करें उनके इस केशर की खेती पर बदद करें और ये सेफ्रोन के दुर्ष्टी से केशर की दुर्ष्टी से पूरी दुनिया में आगे बड़े हमारा पस्मीना ये गर-गर की पहचान है एक गवरो है लेकिन आज उसके हालत क्या है 12 सरकार ने एक P3 प्रोजेक्ट इस बजेट में गोशित किया है और जिसका मूल काम है पश्मीना के प्रोडुक्शन पर उसकी डिजाइनिंग के लिए उसकी टेक्नोलोजी के लिए कैसा उसको आंधुनिक बनाये जान उस पर हमने ग्योजना करने का ताई किया है जो आने वाले दिनों में जो पश्मीना के काम में लगे हुए हमारे कारिकर है उनके जीवन में बहुत बड़ा काम करेंगे जैसे मैंने पहले ही कहा हम सोलार प्रोजेक पर बलतेने वाले हैं कई वर्षों से दिन्ली सरकार का और जम्मू किश्मीर का एक मुद्दे पर जगड़ा चल रहा था और उप जगड़ा ये था कि फूर्ड कार्परेशन अफ इंडिया जो खादान ने देता हैं जम्मू किश्मीर को और उसमें कुछ ब्याज की रकम का जगड़ा चल रहा था बारत सरकार साट करोट पर मांगती थी जम्मू किश्मीर सरकार कहती थी भाई अब ये बहुत हो गया हम नहीं दे पाएंगे छोड़ दीजिए लंबे अर्शे से हमारे उमार जी इसके लिए लड़ाई लड़ रहे थे भाई बेहनों आज जम्में हाँ आया हूं तो मैं गोशित करता हूं कि पुराना जो मासला बिलंबित पड़ा है 12 सरकार ने ताय किया इसको अब लंबा खीचना नहीं है विए 60 करोड बे भाई भाई सरकार माप कर देती है एक प्रकार जेए बड़ी मदद जम्मु किश्मीर को सीधी सीधी हो रही है उसी प्रकार जेएक दूसरा बड़ा मसला अटल जी की सरकार ने काम सोचा था लेकिन बाद में रोड बनाने के उस काम में लागत बढ़ती गई का उंचे दाम आए टेंडर में भारत सरकार उसको करने के लिए तयार नहीं जमुश सरकार के लिए करना मुश्किल है और हमेशा राग भाई अतिरिक पैसे कौन दे रोड बन नहीं रहा है करीब करीब आठ जार करोड रुपियों की जरुवत अतिरिक प्रोजेक के सिवाए अब आठ जार करोड रुपिया जादा नहीं देते हैं तो रोड बनता नहीं रोड बनता नहीं तो connectivity बढ़ती नहीं है हमारा जम्मू कश्मीर के कई इलाके अलग खलग रह जाते हैं लंबे अर्शे से भी लंबित मामला था हमने निर्णय किया है और बहुती कम सबय में cabinet में मैं उसको पारित करवा दूँगा और उसके कारण भारत सरकार को आठ हजार करोड रुपया का अतिरिक खर्च होगा ये आठ हजार करोड रुपया का अतिरिक खर्च करके भी जम्मू कश्मीर को चार बड़े महत्वपून रोड करेक्टिविटी बने उसके लिए हम जुरूर काम करेंगे और यह हमारा संकल्ब है उसंकल्ब को हम पूरा करेंगे जम्मु कश्मीर के मेरे भाईयो भेनो हम यह बिजली के कान खाने लगा करके ही यहां का अंधेरा दूर करना चाहत ऐसा नहीं है हम यहां के हर व्यक्ति के जीवन में रोशनी लाना चाहते हैं हम यहां के नौजवानों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्त कराना चाहते हैं हम स्कील डवलप्मेंट करना चाहते हैं हम एजुकेसल इंस्ट्यूशन का नेटपर करना चाहते हैं और मैं आपको भी स्वास दिलाता हूँ, इस धर्ती के प्रती मेरा लगाव है, यहां के लोगों ने कठीन से कठीन दिनों में भी मुझे बहुत प्यार दिया है, मिहां करके रहता था, कभी करगिल जाके रहता था, कभी श्रीनगर रहता था, इतना प्यार मैंने पाया है, हर पल मेरा मन करता है, कि जो नया दाईत में मेरे पाथ है, वहां से बैठके, मैं जितना यहां कर सकूँ, उतना करना चाहता हूँ, और जो मैं प्रकाश की बात करता हूँ, अंधेरा तूर करने की बात करता हूँ, मैं जानता हूँ, कई वर्षों से हमारा देश प्रस्टाचार के कारण परिशान है, देश को रुप्यों की कमी नहीं है, चाहे दिल्नी में बैटी हूई सरकार हो, चाहे राच्यों में, देश की जनता प्रस्टाचार के खिलाप गुस्चे में है, और मैं देश समाचियों को हिंदुस्तान के एक कौने में लद्दा की चोटियों से, आज भी स्वाद दिलाता हूँ, कि हम बैश्टाचार के खिलाप पुरी ताकत से लड़ेंगे, बैश्टाचार विरोधी, समाज में जो भी शक्तियां है, उन शक्तियों को साथ लेंगे, जिन जिन राजनितिक दनों में भी बश्टाचार के खिलाप लड़ने का माजा है, उनके जो नेता प्रश्टाचार के खिलाप लड़ते रहें, उनका भी हम साथ लेंगे, सासन व्यवस्ता में बैटे हुए, इमानदार अप्सर भी है, उन इमानदार अप्सरों का भी साथ लेंगे, लेकिन देश में, बश्टाचार ने देश को तबाह करके रखा हुआ है, बरबाद करके रखा हुआ है, रुप्यों की कमी नहीं है, दर्शन की कमी नहीं है, सावर्थि की कमी नहीं है, इस देश के पास सब कुछ होने के बाद भी, देश में गरीबी बढ़ती चली जा रही है, गरीब बढ़ते जा रहे हैं, अगर हम प्रस्टाचार के खिलाब लडाई में विजई होंगे ये सारा धन गरीबों को काम आएगा ये योजनाएं तेजी से परिपूर्ण होगी और विकास के कानन व्यक्ति के परिवार के जीमन में विकास के नए अवसर परदा होंगे और उसकी पूर्ति के लिए दिलनी में बैठी हुई आपके द्वारा चुनी हुई नई सरकार संकल्प बद्द है हम टूरिजम को बहुत बढ़ावा देना चाहते क्योंकि टूरिजम गरीब से गरीब को रोजगार देता है मूफली बेचने वाला चना बेचने वाला चाय बेचने वाला हर कोई तूरिजम से कमाता है अटो रिक्षा वाला कमाएगा गेस्टाउस वाला कमाएगा घोडे वाला कमाएगा तांगे वाला कमाएगा गरीब से गरीबाद भी कमाता है और इसलिए हम टूरिजम को बढ़ावा देना चाहते हैं और जब टूरिजम बढ़ता हैं तो उसका सरवादी गलाब जम्मू और कश्मीर को लेह और लदाक को मिलने की संभावना है यहां के नवजमानों के ही पर रोजगार मिले यह हमारा प्रयास है और आज आपके बीच आने का मुझे आउसर मिला यहां की परंपरा के अनुसार मेरा स्वागत सम्मान हुआ आपने मुझे अपना तो बना लिया है लेकिन आज मेरी बेश-भुशा भी आपने अपनी बना लिया यह आपके प्यार को अपने भीतर मैं संजोए रखूँगा और हमेशा हमेशा दिल्ली में बैटी वी सरकार प्रस्टाचार के खिलाब लड़ने के लिए भी अंधेरा दूर करने के लिए विकास की यात्रा को आगे बढ़ाने के लिए आपके साथ कंदे से कंदा मिला करके काम करेगी इसी विश्वास के साथ भारत माता की जय क्या प्रण ले करके बंदे मात्रम का नांद गुश्ते हुए पूरे जमु किश्वीर की काई का विकास हो कल्यार हो उसी संकल्प गुले करके आगे वड़ेंगे इसी अपेक्षा के साथ आप सबको बहुत बहुत शुप कामना है बहुत बहुत धन्यवाद प्रधान मंतरी जी आपके मार्ग दर्शन के लिए